अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है English Literature का Anglo-Saxon period, doctor B R Mullik की बुक से। Anglo-Saxon पीरियड को हम कहते हैं कि ये बाकायदा तौर पर English Literature का सबसे पहला फेज़ है, earliest phase of English literature. इसको anglo-Saxon क्यों कहा जाता है? इसको anglo-Saxon इसलिए कहा जाता है कि ये दो ट्राइब थे, एंग्लीज एंड सैक्सन। ये कहाँ से आए थे? Came from Sweden and Denmark. ये sweden और denmark के साहिलों पर रह रहे थे और वहाँ से ये आए मौजूदा इंग्लैंड की तरफ। जिस ज़माने में ये लोग मौजूदा इंग्लैंड की तरफ आए थे उस ज़माने में बरतानिया के एक हिस्से पर रोम का कब्ज़ा था। तो ये लोग एग्जैक्टली जिस जगह पर पहुँचे थे इंग्लैंड में उसको इंगलैंड कहा जाता था और इन्होंने sweden और denmark से जिस दौर में आना शुरू किया मौजूदा इंग्लैंड की तरफ, वो दौर था पाँचवीं सदी का middle, middle of fifth century. लेकिन जिस तेज़ी से ये आए तो इस इलाके में इनका जो मुकम्मल ऑक्यूपेशन था वो 670 एडी तक हुआ। यानी ये लोग denmark और sweden से पाँचवीं सदी के मिडल से आना शुरू हुए और 670 तक इन्होंने इस पूरे इलाके को ऑक्यूपाई कर लिया था। इसीलिए आप देखेंगे कि ये पीरियड Anglo-Saxon पीरियड literature में स्टार्ट होता है 670 एडी से। इस anglo-Saxon ख़ानदान का जो सबसे फेमस किंग है लिटरेचर में वो है AlfredtheGreat. Anglo-Saxon दौर का सबसे फेमस किंग जिसको हिस्ट्री बहुत ज़्यादा जानती है वो कौन है? वो है alfred the great. इस ख़ानदान का आखिरी बादशाह जो था, last king Harold was defeated in the battle of Hastings in 1066 by William the Conqueror of Normandy, France. आखिरी बादशाह कौन था इस ख़ानदान का? ख़ानदान का आखिरी बादशाह हेरल्ड था। इसे शिकस्त दी किसने दी? विलियम दी कॉन्करर ने दी। विलियम दी कॉन्करर कहाँ से आया था? ये normandy फ्रांस से आया था। ये जंग किस नाम से जानी जाती है? बैटल ऑफ हेस्टिंग। और ये जंग कब हुई थी? 1066 में। तो रफली इनका ज़वाल चलता है फिर 1100 एडी तक। तो ये कहा जाता है कि ये पीरियड 670 से लेके रफली एक्सटेंड करता है 1100 तक। लेकिन अगर हम इनके बात करें बादशाहत के हवाले से तो 1066 तक ज़वाल शुरू हो चुका था।
ठीक है, मैं रिपीट करता हूँ, एंग्लीज और सैक्सन दो ट्राइब्स थे जिनकी बुनियाद पर इस पीरियड को Anglo-Saxon Period का नाम दिया जाता है। एंग्लीज और सैक्सन कौन थे? ये लोग आए थे sweden और denmark से। कहाँ पर आए थे? ये इंग्लैंड आए थे, आज का इंग्लैंड। और उस वक्त क्या था? उस वक्त इंग्लैंड के, मौजूदा इंग्लैंड के एक हिस्से पर रोम का कब्जा था। इन लोगों ने यहाँ पर आना कब शुरू किया था? पाँचवीं सदी के वस्त में, दरमियान में आना शुरू किया था। इन लोगों ने इस मुकम्मल एरिया को ऑक्यूपाई कब किया था? 670 एडी में इन्होंने मुकम्मल तौर पर इस एरिया को ऑक्यूपाई कर लिया था। एंग्लो सेक्सन्स का सबसे फेमस किंग कौन था? Alfred the great था। इसने क्रॉनिकल्स भी लिखे, आगे इसका जिक्र आएगा Anglo-Saxon Prose में। लास्ट किंग कौन था? हैरल्ड था। इसको शिकस्त किसने दी थी? विलियम दी कॉन्करर ने। विलियम दी कॉन्करर कहाँ से आया था? normandy फ्रांस से आया था। ये जंग कब हुई थी? ये जंग हुई थी वन जीरो डबल सिक्स, दस छियासठ में, टेन सिक्सटी सिक्स में। इस जंग का नाम क्या था? Battle of Hastings. Next हम डिस्कस करते हैं कि एंग्लो सेक्सन्स की जो लैंग्वेज थी वो फैमिली ऑफ लैंग्वेजेस के एतबार से कहाँ से थी। तो इनकी लैंग्वेज को हम कहते तो यही है कि ये अंग्रेज़ी की इब्तदाई तरीन शक्ल थी, लेकिन ये लैंग्वेज अगर हम बात करते हैं ज़बानों के ख़ानदान के हवाले से तो ये आर्यन और Indo European family of languages की एक ब्रांच थी। फिर हम बात करते हैं कि इन लोगों के दिलचस्पियाँ क्या थीं। अगर हम लिटरेचर के हवाले से बात करना चाहें कि ये लोग किस चीज़ में दिलचस्पी रखते थे, किस किस्म का इनका टेस्ट था, किस किस्म का इनका मिजाज था और इनकी दिलचस्पियों का तरीक़ाकार क्या था, तो इसमें हमें पता चलेगा कि ये लोग जो है, ये इनका लव फॉर पर्सनल फ्रीडम उस ज़माने में हर एक के लिए ये एक आम सी बात थी, क्योंकि जंगों का ज़माना था। इंसान अगर हम ये कहें कि उस दौर में दो ही काम कर रहा था, या जंग की तैयारी कर रहा था या जंग से बचने की तैयारी कर रहा था, शायद तीसरा कोई ऑप्शन था ही नहीं उस ज़माने में। तो ऐसे वक्त में लव फॉर पर्सनल फ्रीडम एक आम सी बात है। इसके बाद है नेचर, नेचर को रिस्पॉन्स करना। अब ये नेचर को रिस्पॉन्स कई तरह से था, एक तो आ, लेकिन ये उस तरह से बिल्कुल भी नहीं है जिस तरह से आप पढ़ते हो रोमांटिक पोइट्स को, तो ये वो वाला रिस्पॉन्स नहीं था। यहाँ पर नेचर का मुराद था कि नेचर के अच्छे सिग्नल्स, गुड सिग्नल्स और bad signals in terms of weather, in terms of diseases, in terms of epidemics, तो उसको रिस्पॉन्स करना और फिर उसको लिटरेचर में भी जगह देना।
नेक्स्ट क्या था? रिलीजन। ये आ, हम आगे भी पढ़ेंगे कि ये जब यहाँ पर आए थे तो इस यहाँ आने के बाद इन्होंने क्रिश्चियनिटी कबूल की और क्रिश्चियनिटी को कबूल कर लेने के बाद फिर इनकी जो Poetry थी उसमें एक रिलीजियस फैक्टर बहुत ज़्यादा गालिब रहा, बल्कि यूँ कहिए कि इस ज़माने की जो Poetry है वो ज़्यादातर है ही रिलीजियस Poetry. इसके साथ जैसे तमाम अदवार में रहा, वुमन, ख़ातून के लिए मोहब्बत, ख़ातून के लिए विशेज़, उनके लिए बिलोंगिंग्स और एस्पिरेशंस और लॉन्गिंग और सर्च फॉर ग्लोरी। तो ये भी कोई ऐसा नया थीम नहीं था कि इसमें आप कंफ्यूज हो, आप परेशान हो कि सर्च फॉर ग्लोरी क्या थी। तो ये लाजमी तौर पर अगर आपने मूवी देखी आ, इंडिया की आ, बाजी राव मस्तानी, तो वहाँ पर भी जब बाजी राव हेल्प करने जाता है साथ वाली किंगडम में तो आ, प्योर वो ग्लोरी की तलाश में जाता है कि मेरा नाम जो है वो रहती दुनिया तक लिया जाएगा कि एक बंदे ने अपनी सल्तनत छोड़ के एक लड़की की मदद की थी। आगे हम बात करते हैं anglo-Saxon Poetry की। तो anglo-Saxon Poetry को हम दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। रिलीजन से पहले की Poetry, यानी जब anglo-Saxon लोगों ने क्रिश्चियनिटी को एम्ब्रेस किया उससे पहले की Poetry और उसके बाद की Poetry. Poetry बिफोर रिलीजन, यहाँ पर रिलीजन से मुराद क्रिश्चियनिटी है। Poetry आफ्टर रिलीजन यानी क्रिश्चियनिटी को एम्ब्रेस कर लेने के बाद। नेक्स्ट यहाँ पर था जी, अगर हम बात करते हैं पहले फेज़ की, तो पहले फेज़ की जो बाकायदा नज्म है वो beowulf है। ये क्या थी? A hero and slayer of monster. ये शख्स कौन था, इसको हम बाद में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे कि ये बंदा कौन था। ये बंदा एक हीरो था जिसने मॉन्स्टर से निजात दिलाई लोगों को। तो फिर इसको बड़ा जो है ना वो सिंग किया गया, बड़ा इसको रोमांटिसाइज किया गया। दूसरा मरहला क्या था? रिलीजियस Poetry. ये Poetry वो थी जो मज़हब की बुनियाद पर थी। इस दौर के दो बड़े फेमस लोग हैं, caedmon और सिनेवल्फ। caedmon के जो स्पैन था, जो उसका कैनवस था, उसमें क्या चीज़ शामिल थी? उसमें शामिल थी fate of man, creation plus fall, इंसान की किस्मत, इंसान की तख्लीक, इंसान का डाउनफॉल और ज़िंदगी के मसाइल। ये सब्जेक्ट मैटर थे caedmon के। सिनेवल्फ के क्या थे? इसका मेन जो फोकस रहा वो था क्राइस्ट की स्टोरी पर। इसकी जो बुक का नाम है, जो मैन्युस्क्रिप्ट इसने लिखा, उसका नाम भी क्राइस्ट है। तो इसका जो मेन कंसर्न रहा वो ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, उनका दुनिया में आना, दुनिया से चले जाना और इंसानों के लिए उनकी जो कुर्बानियाँ थी, ये इस बंदे का मेन कंसर्न रहा।
नेक्स्ट हम बात करते हैं anglo-Saxon Prose की। अच्छा, anglo-Saxon Prose के बारे में ये कहा जाता है कि anglo-Saxon Poetry को अगर कंपेयर किया जाए anglo-Saxon Prose के साथ, तो anglo-Saxon Prose बहुत रिच है और इसको समझने में बहुत आसानी होती है as compare to poetry. Anglo-Saxon poetry के साथ एक ये भी प्रॉब्लम रहा कि इस दौर की बहुत सारी Poetry, यानी तकरीबन सारी की सारी Poetry गुम हो चुकी। जिन दो चार कामों का नाम लिया, दो चार किताबों का या पोइट्स का नाम लिया b.R. Mullik ने आ, इस चैप्टर में, तो वो बड़े इनसिग्निफिकेंट से हैं। तो सिवाय आ, ये जो एपिक पोएम है एक, इसके अलावा बाकी का लिटरेचर यूँ कहें कि वो खो गया, ज़ाया हो गया, वो नहीं मिल सका। Anglo-Saxon Prose में दो बड़े नाम हैं, एक तो alfred the great, ठीक है, हमने पहले डिस्कस किया कि alfred the great कौन था। Alfred the great Anglo-Saxon ख़ानदान का सबसे मशहूर बादशाह था, तारीख में सबसे ज़्यादा शोहरत anglo-Saxon में इस बंदे को मिली। और इस शोहरत की वजह क्या थी? इस शोहरत की वजह थी कि इसने क्रॉनिकल्स ट्रांसलेट किए, translated chronicles Latin to English. इसने लातीनी ज़ुबान के जो क्रॉनिकल्स थे इनको अंग्रेज़ी ज़ुबान में ट्रांसलेट किया और शायद यही वजह थी इसके तारीख़ में मशहूर हो जाने की। दूसरा जो फिगर है वह है एल्फ्रिक। ये एक पादरी था, इसने जो सरमन्स थे, जो खिताबात थे, जो खुतबे थे चर्च के हवाले से, क्रिश्चियनिटी के हवाले से, उनको उसने एक तरह से पोइटिक Prose की सूरत में लिखा, तो इसने भी इस लिहाज से शोहरत पाई। अगर हम बात करें कि Anglo-Saxon अपने मिजाज के लिहाज से कैसे थे, पहले हमने डिस्कस किया कि उनका, अगर हम बात करें ओवरऑल उनके ट्रेंड्स क्या थे, उनके रोमांसेस क्या थे, रोमांसेस मीन उनके दिलचस्पियाँ क्या थी, तो वो हमने डिस्कस किया कि ग्लोरी था, लव फॉर वुमेन था, लव फॉर नेचर था, नेचर को रिस्पॉन्स करना और पर्सनल फ्रीडम था। तो यहाँ पर डिस्पोजिशन क्या है कि इनका कैरेक्टर इस लिहाज से अपोजिंग जो है ना वो करेक्टरिस्टिक्स थी इनके कैरेक्टर में। एक तरफ ये बड़े सैवेज थे तो दूसरी तरफ ये सेंटिमेंटल भी थे, ये जज्बाती भी थे। एक तरफ इनका जो है वो रफ लिविंग स्टाइल था तो दूसरी तरफ इनकी जो फीलिंग थी वो भी बड़ी डीप फीलिंग थी। फिर इनका है जी एक तरफ करेज था, अगर करेज था तो दूसरी तरफ जो है वो दुख भी था, मेलनकली भी थी। तो ये इनके ट्रेट्स थे Anglo-Saxons के हवाले से। मैंने बहुत सीधे सादे अंदाज में ये जो Anglo-Saxon का चैप्टर है डॉक्टर b.R. Mullik की बुक से, इसको सम अप किया। I hope कि आपको इसकी समझ आ गई होगी। अगली वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा beowulf और इनके हवाले से, ताकि इन पे जो क्वेश्चन आते हैं आप उनको भी डिस्कस कर सकें। इस लेक्चर में इसलिए नहीं किया क्योंकि डॉक्टर b.R. Mullik ने सिर्फ इन चीज़ों के नाम लिखे हैं, इनके हवाले से इनको कोई डिटेल में डिस्कस नहीं किया। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इन्हें भी डिटेल में डिस्कस कर दूंगा ताकि आप लोगों को समझने में, प्रिपरेशन में आसानी रहे। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।